आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। साधना जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और उसमें दी गई प्रत्येक प्लेलिस्ट को भी देखें। अब ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। इसका जो टाइटल है GANPATI Rahasya भाग दो, Ganesh Chaturthi, Vinayaki Sankashti, Angarki Chaturthi. इसके पहले का जो एक वीडियो है गणेश जी के बारे में, वो है गणेश रहस्य भाग एक, वीडियो नंबर दो सौ चौरासी, टू एटी फोर, अवरोधों का अंत, सूंड, बाईं दाईं, हाथ, सर्प, मोदक। तो उसमें मैंने गणेश जी के बारे में कई जानकारियाँ दी हैं, उनके विभिन्न नामों के बारे में, नामों के अर्थ के बारे में बताया है। एक दंत, वक्रतुंड, लंबोदर, विनायक, विद्यापति इत्यादि। और इसके अलावा जो है उनके गणपति महागणपति में अंतर क्या है ये उसके बारे में मैंने बताया हुआ है। और जो उनके जो ध्यान होता है या उनके चित्र होता है, मूर्ति होती है, उसमें जो उनके सूंड होती है, जो जो एक बाईं तरफ मुड़ी होती है और एक दाईं तरफ मुड़ी होती है, तो ये उसके क्या अर्थ होते हैं। चार हाथ हैं उनके, उसमें अंकुश है, एक हाथ में एक में पाश है, एक में आशीर्वाद मुद्रा है और एक में मोदक है। वो उनके रहस्यों के बारे में बताया है। और मोदक का क्या मतलब होता है उसके तत्वात्मक जानकारी मैंने दी है। और उनका वाहन जो है मूषक है, उसके बारे में बताया है। उनका वर्ण जो होता है रक्त वर्ण के होते हैं, वो बारे में उसके बारे में जानकारी दी है। और तो उसी कंटिन्यूशन में ये जानकारियाँ मैं आपको इस कुछ भगवान गणपति के बारे में आप लोगों को दे रहा हूँ, क्योंकि ये जानकारी बड़ी महत्वपूर्ण जानकारी है। और क्योंकि प्रत्येक कोई भी कार्य होता है, चाहे साधना का हो या जो भी कार्य हो, उस कार्य को जब भी प्रारंभ करा जाता है तो उसमें जो गणेश जी की आराधना सब सर्वप्रथम करी जाती है। क्योंकि वो मैंने सारे रहस्य जो हैं पुराने वाले जो वीडियो में गणपति रहस्य भाग एक में बताया भी है, दो सौ चौरासी नंबर का। तो ये सारी बातें जो है जो कि साधनात्मक रूप से इनकी साधना करनी ही करनी है, उसको तो छोड़ा ही नहीं जा सकता है। इसलिए इनके बारे में कुछ और जानकारी भी आप लोगों को देने का मैं प्रयास कर रहा हूँ। और ये GANPATI Rahasya के नाम से जो भी मैंने जो एक सीरीज़ बनाई है, ये बना रहा हूँ, उसमें दूसरा वाला रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। ये अभी आगे और भी वीडियोज़ आप लोगों को मिलेंगे इसमें, उनको देखने का प्रयास करिएगा। अभी सब साधनात्मक जानकारी है इस वीडियोस में जो मैं अपने चैनल में वीडियोस के माध्यम से डाल रहा हूँ, क्योंकि साधना ही एकमात्र ऐसा उपाय है आज के समय में कि जिससे कि हम जो है अपने जीवन में निर्णायक परिवर्तन ला सकते हैं। कहें कितना भी बल बुद्धि का उपयोग कर लो, लेकिन बहुत सारे ऐसे कारण होते हैं, जो कि कहते हैं कि जो कि हमारे साथ चल रहे होते हैं, अदृश्य रूप से चल रहे होते हैं, इनके बारे में हमको जानकारी नहीं होने की वजह से हम उन कारणों को समझ नहीं पाते हैं और जब समझ ही नहीं पाएंगे तो उनको उपाय के तो प्रयास ही नहीं करेंगे। तो वो क्या कारण होते हैं यदि हमको पता चले और फिर हम उसको उपाय साधनात्मक रूप से करने का प्रयास करें, क्योंकि साधना साधनात्मक रूप से उपाय हो भी सकते हैं वो और किसी तरीके से नहीं हो सकते। तो अगर वो उपाय करे जाएं तो बहुत सारे अवरोधों को दूर किया जा सकता है अपने जीवन से भी, और कोई अगर लगा रहे और उसके अंदर भावना है भी तो वो मोक्ष तक भी जा सकता है, समाधि तक भी जा सकता है। कम से कम इतना ज़रूर हो सकता है कि अपने जीवन के अवरोधों को हटाते हुए अपने जीवन को सुख में बनाया जा सकता है इन साधनाओं के माध्यम से। वो इन वीडियोस के माध्यम से मैं आपको प्रामाणिक जानकारियाँ आप लोगों को दे रहा हूँ। और वो प्रामाणिक का मतलब क्या है कि जो कि शास्त्रों पर बेस्ड हो, वेदों की संहिताओं पर बेस्ड हो, शास्त्रों पर बेस्ड हो, या जो प्रामाणिक रूप से सच्चे योगी हैं उनकी बातों पर बेस्ड हो। सच्चे योगी योगियों के बारे में मेरी प्लेलिस्ट में जो वीडियो था उनको देख लीजिएगा। बाकी समय क्या चल रहा है पहले तो ये समझ लेना चाहिए। एक वीडियो जो मेरे मैं कुछ वीडियो बता रहा हूँ उनको आप देखेंगे तो पूरा समझ में आ जाएगा कि 227 नंबर का कली बाधा, जो कि इसमें कलयुग का जो प्रभाव है उसकी वजह से कितनी सारी परेशानियाँ आ रही होती हैं जीवन में, जो कि जिनके कारण पता भी नहीं चलते हैं और उनसे सब लोग प्रभावित हैं। कोई भी ऐसा व्यक्ति, कोई भी जीव जंतु, जड़ चेतन सब प्रभावित हैं उससे। अगर उनको जानने का प्रयास करेंगे तो समझ में बहुत सारी समझ में गुत्थियाँ आ जाएंगी कि क्यों ऐसा हो रहा है। दूसरा असुर असुर, ये प्लेलिस्ट में पड़े हैं वीडियोस, उनको देखिएगा। तीसरा है वन नाइन्टी फाइव, एक सौ पंचानवे नंबर का राक्षसों द्वारा भक्षण, पुण्य स्वभाव। अथर्ववेद संहिता में भी बहुत सारे वीडियोस जो मैंने बनाए हुए अथर्ववेद संहिता पर बेस्ड, जो कि अदृश्य शक्तियों के संसार में क्या क्या होता है उसके बारे में मैंने उसमें जो भी जानकारी आप लोगों के सामने वीडियो बना के बनाए हुए हैं, देखिएगा उसको भी, और प्लेलिस्ट में भी हो सकते हैं आपको मिले। तो उसी में से कुछ जानकारी ऐसी है कि जो राक्षस लोग होते हैं, जो कि अदृश्य रूप से होते हैं और जो कि भक्षण करते हैं, वो, वो मांस रक्त का भक्षण तो करते ही करते हैं, वो पुण्य का भी करते हैं, स्वभाव का भी करते हैं। अच्छे खासे अच्छे व्यक्ति का भी स्वभाव वो बदल बदल सकते हैं वो, और वो उसके द्वारा जो है प्रकृति में विकृति पैदा करते रहते हैं। तो वो आपको उस वन नाइन्टी फाइव में जानकारी मिलेगी। और गलत मंत्र के के खतरे दो सौ सत्तावन नंबर का एक वीडियो है। ये गलत मंत्र अगर करने को लग जाए तो उससे कितने सारे नुकसान हो सकते हैं। दो सौ छत्तीस नंबर का सहसा विश्वास, अनिष्ट का प्रवेश, sudden trust, entry of evil. आज के समय में जो कि इस तरीके की अदृश्य शक्तियाँ हैं, आसुरी शक्तियों का बोलबाला है, तो किसी पे सहसा विश्वास नहीं करना है, अच्छी तरीके से विश्वास ठोक बजा के करना है, पूरा वेरिफिकेशन के साथ वो करना चाहिए। और इस साधनात्मक रूप रूप से कोई भी जानकारी खासतौर पर उठाने के लिए प्रामाणिक रूप से जब तक कोई जानकारी ना हो, शास्त्रों पर बेस ना हो, तो उसको प्रामाणिक माने भी नहीं। इसके लिए दिव्य ज्ञान की दिव्य ज्ञान और शास्त्र की उत्पत्ति वाला जो वीडियो नंबर है मेरा, कि शास्त्र कहाँ से उत्पन्न होते हैं, वो वीडियो नंबर आपको सात मिलेगा। तो उसमें देखिएगा दिव्य ज्ञान होता क्या, शास्त्र क्या होते हैं। और शास्त्रों को जानने के लिए शास्त्र पहले पढ़े जाते हैं, फिर करे जाते हैं। यानी आधा पार्ट पढ़ना है, आधा पार्ट करना है। अगर कोई करे नहीं और केवल सोचे कि मैं पढ़ लिया है, मुझे सब कुछ समझ में आएगा, तो नहीं आएगा। तो ये बातें हम वीडियो में समझेंगे, उस देखेंगे तो समझ में बात आ जाएगी क्यों। उसके बाद 223 नंबर का अनिष्ट और अशुभ का प्रवेश। तो बहुत सारे ऐसे काम होते हैं, कार्य होते हैं जो कि आसुरी शक्तियों के प्रभाव से भी हो सकते हैं, जो कि मनुष्य को उसके मस्तिष्क को दबाव में ले जाके गलत काम भी करवा सकते हैं। या ऐसे कौन से काम होते हैं जो कि हम नोइंगली या अनोइंगली कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से भी अनिष्ट और अशुभ का जो है वो प्रवेश होता रहता है जीवन में, सुबह से शाम तक, जो कि इतना सारा हो सकता है जो कि हम कल्पना भी नहीं कर सकते। वो आप वीडियो देखेंगे 223 नंबर का तो समझ में बात आएगी। तो ये तो बैकग्राउंड में आपको वीडियो मतलब मालूम ही होने चाहिए कि क्या वातावरण चल रहा है। अब उसी में बहुत सारी साधना साधनाओं के द्वारा इनको जो है गलाया जाता है, इन दोषों को हटाया जाता है। तो उसमें बहुत सारी साधनाएं मैंने साधना पक्ष में मिलेंगी आपको। पचहत्तर नंबर का अग्नि साधना वाला मिलेगा आपको। और अथर्वशीर्ष के बारे में मैंने कई वीडियोस बनाए हुए हैं, उनको आप देखेंगे, जिनमें कि दो सौ तैंतालीस नंबर का गणपति अथर्वशीर्ष, दो सौ चवालीस नंबर का नारायण अथर्वशीर्ष, दो सौ छियालीस नंबर का देवी अथर्वशीर्ष, दो सौ सैंतालीस नंबर का सूर्य अथर्वशीर्ष और दो सौ छिहत्तर नंबर का शिव अथर्वशीर्ष, ये देखेंगे। और इसके अलावा जब साधनात्मक रूप से चूँकि मैं वीडियो बना रहा हूँ तो इसलिए साधकों को ये विशेष रूप से समझ में भी आता है और वो कर प्रयत्न भी करते हैं कि जो मृत्यु है, नरक है, श्राद्ध है, पितृदोष है, इनके बारे में भी जानकारी प्राप्त करने का प्रयास करते हैं। जिससे उनको समझ में आता है कि जीवन जो है, यदि हम कोई भी गलती इस जीवन में कर देते हैं तो जाने अनजाने करें या जैसे करें, गलती अगर करते हैं तो उनके हमको बहुत सारे भयानक दंड भी मिल सकते हैं। और अगर हम बहुत अधिक करेंगे, जानबूझ के करे जाएंगे और जिसको कहते हैं कि गलत आचरण किया जाएगा, तो उन सबों का प्रभाव ऐसा पड़ता है कि जीवन जो है पूरी तरीके से व्यर्थ हो जाता है। और वो उसका पता जीवन में जागृत अवस्था में पता इसलिए नहीं चल पाता क्योंकि आसुरी शक्तियाँ जो है पता भी चलने नहीं देती हैं, वो धकेलती रहती हैं कि अच्छे खासे आदमी को, जो कि बहुत अच्छा आदमी भी हो, अच्छे कर्म करने वाला हो, वो हो सकता है कि स्वर्ग स्वर्ग की यात्रा करता मरने के बाद में, लेकिन उसको नरक की यात्रा में धकेल देते हैं उसको।
और फिर उसके बाद उनको विभिन्न प्रकार की योनियों में भटकना पड़ता है। ये सब बातें मृत्यु के रहस्य में वाली प्लेस में आप देखिएगा, मृत्यु, नरक, श्राद्ध कर्म, पितृदोष, इन में आप टॉपिक्स में मिलेंगे आपको। और वो बातें अगर पता चल जाए जीवित जीवित अवस्था में और कुछ अंकुश लग जाए तो हो सकता है कि अपना जीवन भी सफल हो सकता है ये, नहीं तो ये जीवन निश्चित रूप से असफल हो जाता है। दूसरा कि साधन, आज का जो समय है जो मैंने बताया वो इस प्रकार का है कि हमें छोटी छोटी साधनाएं नहीं चलेंगी, टोने टुटके नहीं चलेंगे, छोटे छोटे उपाय नहीं चलेंगे, और थोड़े बहुत एक दो परसेंट हो जाए कुछ थोड़े समय के लिए, इतना ही होगा, उससे अधिक कुछ नहीं होगा। अगर ऐसा होता तो पूरी दुनिया अभी तक स्वर्ग बन गई होती। ये सब बातें आप तीर्थाटन रहस्य वाली प्लेस में भी देखिएगा कि तीर्थ यात्राएं वगैरह में सावधानियाँ क्या होती हैं। अगर सब कुछ इन्हीं सबसे होने लग जाता तो सब कुछ सारी दुनिया को फिर तो स्वर्ग बन जाना चाहिए था, क्यों नहीं हुआ? उसके पीछे कि साधना नहीं हुई, बाकी सारी चीज़ें हुई हैं और साधना भी प्रमाणिक रूप से नहीं हुई। अब भूत प्रेत पिशाच साधनों साधनाएं करी जाएंगी, वेताल राक्षस इन सबों की साधनाएं करी जाएंगी, तो क्या ऊपर जाने के बजाय नीचे आदमी खिसकता जाएगा। ये सब बातें मेरे वीडियोज़ में मैंने बताए हुए हैं, अलग अलग वीडियो भी बनाए हुए हैं, काला जादू वाला वीडियो भी देखिएगा आप। तो इसमें करना क्या है कि सबसे पहले तो अपने आप को महत्वपूर्ण मानना है। इसके लिए 158 नंबर का आपको एक सौ अट्ठावन नंबर का वीडियो देखना पड़ेगा। संसार का सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति स्वयं साधक, और जब अपने आप को स्वयं में महत्वपूर्ण मानेगा तभी साधना कर पाएगा, साधना में सफलता मिलेगी। दूसरों के पास जाना, हाथ जोड़ के गिड़गिड़ाना और सोचना कि हमें हम तो बिल्कुल ही निर्द निर्बल हैं और हमको कुछ मालूम नहीं है। ठीक है, मालूम नहीं हो सकता है, बात सही है, लेकिन हम इतने निर्बल हैं, हम कुछ नहीं कर सकते, हमारी जगह ऑन बिहाफ हमारे कोई दूसरा आदमी करे, वो हमको आशीर्वाद दे दे, हमारा काम कर दे, हम चाहे उसको पैसे दे आएँ, ये सब कर लें, ये तो समझ लें निर्बलता की निशानी और कुछ नहीं है। उसको ये साधकों के लक्षण नहीं होते। साधक लोग सही साधना प्रमाणिक जो होती है इकट्ठा करके और अपनी साधना स्वयं में करते हैं। और बाकी साधना कोई भी करो उसमें एक रिस्पेक्ट होनी ज़रूरी है, साधना के प्रति भी, ज्ञान के प्रति भी, सत्य और सदाचार के मार्ग पर चलना पड़ेगा। और आहार वाली प्लेस देखिएगा, उसमें आहार का भी ध्यान रखना पड़ेगा। ये अगर सब बैकग्राउंड मालूम है हमको तो उसमें हम अगर कोई भी साधना करेंगे सफलता हमको मिलेगी। गणपति साधना जैसे हम कर रहे हैं तो गणपति साधना में भी हमको गणपति साधना, गणपति जी के बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए, तभी उनसे हमारा कनेक्शन भी बनता है। अब हम केवल तोते की तरह से एक मंत्रों को पढ़ लें और कुछ कर लें, लेकिन हमको अर्थ पता ही ना हो, उनके आगे पीछे जानकारी ना हो, तो वो भी जो होता है शास्त्रों शास्त्रों के हिसाब से जो है वो बहुत अच्छा नहीं माना जाता। उसके जो फल भी मिलते हैं बहुत कम मिलते हैं उसके। तो उनके बारे में पूरी जानकारी, यही एक प्रयास है मेरा कि जो मैं विभिन्न प्रकार के अलग अलग टॉपिक्स के ऊपर मैं वीडियोस बना रहा हूँ, देवी देवताओं के ऊपर भी बना रहा हूँ, और जो भी चीज़ें जानकारियाँ हैं जीवन के प्रत्येक पक्ष जो कि साधना का पार्ट होता है उस पर बना रहा हूँ। तो मैं जो गणपति जी के बारे में बताया, जो मैंने पिछले वीडियो में बताया, उसी के कंटिन्यूशन में जो आपको इसमें जानकारी दे रहा हूँ, इनको भी समझें और इससे समय का भी मतलब समझ में आएगा, साधना का भी मतलब समझ में आएगा। और गहराई से हमको समझ, समझने का प्रयास करना चाहिए। वीडियो देखें, एक बार दो बार देखें, कुछ नोट डाउन कर लें, चिंतन बनाना अवश्य करें और तब एक निर्णय लें कि हमको साधना करनी क्या कैसे चाहिए। तो अब मैं आपको जो गणेश जो गणपति चतुर्थी के बारे में आप लोगों को एक जानकारी इसमें दे रहा हूँ इस वीडियो में। और इसमें जो है ये जो भाद्रपद शुक्ल पक्ष की चतुर्थी होती है उसको Ganesh Chaturthi कहते हैं। और वो उस दिन वो जो होती है श्री गणेश जी की जयंती होती है, उस दिन गणेश जी का जन्म हुआ था, इसलिए इस चतुर्थी तिथि से जो है गणेश जी का, इसलिए जो है चतुर्थी तिथि से गणेश जी का संबंध माना जाता है, क्योंकि चतुर्थी को हुआ था जन्म उनका। ध्यान रखिएगा, यहाँ पे मैं जो बातें बताऊंगा वो शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष दोनों में अलग अलग बातें आएंगी, वो ध्यान रखिएगा। तो मैंने ये बताया कि जो भाद्रपद शुक्ल पक्ष की जो चतुर्थी है उसको Ganesh Chaturthi कहते हैं। इसको सिद्धि विनायक चतुर्थी भी कहते हैं। और इस दिन जो है जो गणेश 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 जी का उत्सव भी होता है कई स्थानों पे देश में। और ये भाद्रपद पद की जो है शुक्ल पक्ष की चतुर्थी से प्रारंभ होता है और चतुर्दशी तक जाता है, दस दिन का होता है। और जो विसर्जन होता है वो अनंत चतुर्दशी को होता है। इस दिन जो है माना जाता है कि जो भी जप तप दान किए जाते हैं उनका ही गुना उनका फल मिलता है। एक तो यह है, ये तो मेन आपको मैंने बताई जहाँ पे गणेश जयंती की बात बताई आपको। लेकिन इसी तरह से शुक्ल पक्ष की चतुर्थी जो आएगी, यानी मैं बोलूँ शुक्ल पक्ष की जो चतुर्थी आएगी जिसको Vinayaki चतुर्थी कहते हैं, ये हर महीने मिलेगी। तो इस दिन इस दिन का भी इस दिन का भी जो व्रत होते हैं वो भी उनको Vinayaki व्रत कहते हैं। और इसका जो लक्ष्य होता है वो मंगल हमारे जीवन में आए, मंगल कार्य हो उनके लिए होता है। और इस जो व्रत के देवता हैं उनको सिद्धि विनायक कहते हैं। और इस दिन बस एक इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जो, जो चंद इस दिन चंद्रमा का दर्शन नहीं किया जाता है और चंद्रमा की पूजा नहीं होती है, क्योंकि माना जाता है कि इस दिन चंद्र दर्शन से झूठा जो है कलंक जीवन में लगता है। इसके बारे में आपको एक नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलेगा, GANPATI Rahasya भाग तीन में, भाग तीन में जानकारी आपको दूंगा कि जो झूठा कलंक लगता है यदि किसी किसी के साथ ऐसी गलती हो गई तो क्या करना चाहिए उसमें। तो शुक्ल पक्ष की चतुर्थी में तो इस दिन करते क्या, दिन भर उपवास रहते रहने के बाद में अगले दिन जो है व्रत को समाप्त करते हैं। इसके बाद जो आ रहा है शुक्ल पक्ष की जो चतुर्थी आएगी उसमें जो व्रत रखे जाएंगे उनको Sankashti चतुर्थी कहते हैं, Sankashti चतुर्थी व्रत कहते हैं। जैसे मैंने पहले बताया शुक्ल पक्ष की चतुर्थी जो आएगी उसमें विनायक चतुर्थी कहेंगे उसको, और उस दिन जो है Vinayaki व्रत होते हैं। इसी तरह से कृष्ण पक्ष की चतुर्थी आएगी उसको Sankashti चतुर्थी कहेंगे और Sankashti चतुर्थी व्रत रखा जाता है। इसको इस व्रत को रखने से संकट दूर होते हैं। और लेकिन इस दिन जो होते हैं चंद्रमा की चंद्र देवता की पूजा होती है और चंद्रमा को अर्घ भी देते हैं। इस व्रत के जो देवता है वो विघ्न विनायक है। जैसे Sankashti के चतुर्थी के बताया श्री विघ्न विनायक देवता है, उसी तरह जो शुक्ल पक्ष की चतुर्थी जिसके बारे में बताया था मैंने उसके जो है व्रत के देवता सिद्धि विनायक थे। ये दोनों डिफरेंस समझते चलिएगा। इसी प्रकार से एक चतुर्थी और आती आती है जिसको कहते हैं Angarki Chaturthi, यह चतुर्थी जो होती है जो मंगलवार को पड़ती है, तो इसको Angarki Chaturthi कहते हैं। और अंगार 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 जो होता है ये मंगल ग्रह को कहते हैं। इसका जो जो रंग होता है वो ज्वाला रूपी लाल रंग का समझ लीजिए है। और जो कि गणेश जी का भी जो रक्त वर्ण होता है उनका भी, तो इसलिए बहुत ही उसको एक पवित्र माना जाता है Angarki Chaturthi को। इसकी इतनी इम्पोर्टेंस है कि अंगारकी इसके जो पहले तो जो देवता हैं और इसको इसका जो नाम है ये अंगा, अंग, अंगारकी Vinayaki कहते हैं। इसका अंगारकी Vinayaki जो व्रत होता है उसको माना जाता है, या ये अंगारकी Vinayaki तथा अंगारकी Sankashti चतुर्थी व्रत, ये पूरा इसका नाम है। और इस दिन क्या होता है, गणेश जी का प्रभाव बहुत अधिक रहता है। और इस दिन व्रत रहने से लाभ क्या होता है कि जो पूरे वर्ष किए गए जो Vinayaki चतुर्थी या Sankashti चतुर्थी के जो व्रत होते हैं उनका फल मिल जाता है एक ही दिन में। ये इंपॉर्टेंट बात है। तो मंगलवार की जो चतुर्थी होती है, Ganesh Chaturthi जिस दिन हो मंगलवार की चतुर्थी, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट मानी जाती है। इस व्रत की जो है थोड़ी विधि फ़र्क होती है जो कि अन्य जो गणेश जी के व्रत होते हैं। इसमें पांच प्रहर के व्रत होते हैं। इसमें चार प्रहर जो दिन के होते हैं और एक प्रहर रात्रि का होता है। लेकिन इसमें चंद्रोदय होने के बाद में भोजन करा जाता है इसमें। ये एक इम्पॉर्टेंट बात है। अब ये इम्पोर्टेंस क्या है जो गणेश जी के व्रत में, तो गणेश जी हमेशा विघ्न करता होते हैं, जो भी बताया कि विघ्न विनाश करते हैं, संकट नाश करते हैं, बुद्धि विद्या धन प्राप्ति कराते हैं, सारे मार्ग खोलते हैं। और मैंने बताया था एक पहले वाले वीडियो में कि ये जो है योग की दृष्टि से देखा जाए तो मूलाधार चक्र में इनका जो कि स्थान रहता है, तो ये योग मार्ग में भी जो होता है उसको अपने साधक को ले जाते हैं और उसमें सफलता उसको प्राप्त कराने में मदद करते हैं उसको। इसलिए इनकी साधना आवश्यक होती है और प्रत्येक साधक को उसको करनी ही चाहिए उसको। इसमें साधना में उनको लड्डू चढ़ाए जाते हैं, दूर्वा चढ़ाई जाती है। अब दूर्वा क्यों चढ़ाई जाती है इसके बारे में मैं आप नेक्स्ट वीडियो में आप देखिएगा तो आपको मिलेगा, उसमें उसमें बताऊंगा मैं आपको। उसमें कुछ विशेष विधियां भी आपको साधनात्मक रूप से भी बताऊंगा कि क्या उनकी विशेष साधनाएं हम जो जो है अपने चतुर्थी वाले दिन कर सकते हैं और कुछ नॉर्मल डेज में भी कर सकते हैं उसमें। तो वो कुछ बातें मैं उसमें साधनात्मक रूप से विशेष चर्चा आप लोगों को उस वीडियो में करूँगा। तो आशा करता हूँ कि आप सब लोगों को जानकारी अच्छी लगी होंगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।